जय हिंद दोस्तों। जैसा कि दोस्तों कल से SSC GD के फिजिकल स्टार्ट हो गए हैं तो हमारी एकेडमी से चार बच्चों ने फिजिकल क्लियर किया है। तो अभी इन बच्चों से पूछते हैं वहाँ का ग्राउंड कैसा था, क्या टाइमिंग आई, सुबह कितने बजे रनिंग हो रही थी, जो जो बच्चों की क्यूरी है वो सारी चीज़ें पूछते हैं। अभी दो बच्चे हैं ये SSC GD के देख के आए हैं, ऐसे ही सेकंड फेज़ के यूपीएसआई के भी फिजिकल स्टार्ट हो गए हैं। एक बच्चा जो है इसका कल था यूपीएसआई का, तो ये इसका भी फिजिकल क्लियर हो गया है। तो अब स्टार्ट करते हैं इन बच्चों से कि कैसा क्या ग्राउंड था, वहाँ का कैसा। सबसे पहले हमारे पास है सुमित। सुमित, कहाँ पे था आपका फिजिकल?
हिसार था सर।
हिसार था। कितने बजे स्टार्ट हुआ था?
मेरा पहला बैच था, सात बजे स्टार्ट हो गया था वो।
रिपोर्टिंग टाइम क्या था?
रिपोर्टिंग साढ़े पाँच था, लेकिन एंट्री चार बजे स्टार्ट कर दी थी उन्होंने।
चार बजे स्टार्ट कर दी थी। उसके बाद ये जैसे ऐसा है कि जो पहले जाओ पहले पाओ, ये ये ऐसे था या रोल नंबर के वाइज था?
जो पहले जाता है उसका पहले बैच में नंबर आ जाएगा।
पहले नंबर आता था। तो यहाँ पे आपकी ग्राउंड पे टाइमिंग क्या आई थी?
ग्राउंड पे टाइमिंग बाईस के अराउंड ही थी।
बाईस के अराउंड थी। वहाँ पे क्या टाइमिंग आई?
साढ़े इक्कीस आ गई थी।
साढ़े इक्कीस आई थी। और रोड पे टाइमिंग क्या आई थी जब लास्ट टाइम लगाई थी?
रोड पे आई थी, बाईस मिनट ही आई थी।
बाईस मिनट आई थी। ठीक है, इसके बाद हमारे पास है तरुण। आपका फिजिकल कहाँ था और कितने बजे स्टार्ट हुआ?
घिटोरनी फिजिकल था और पहला बैच आठ दस पे स्टार्ट हो गया था।
रिपोर्टिंग टाइम साढ़े पाँच बजे था।
साढ़े पाँच बजे था।
आ, तो रोल नंबर वाइज था या आपके वहाँ पे कैसे थे?
पहले आओ पहले पाओ वाला ही सीन था।
पहले पाओ। तो उसके बाद एक चीज़ और, ट्रैक आपका जैसे यहाँ पे 400 मीटर है ऐसे करवा रहे थे या रोड पे रनिंग करवा रहे थे, कैसे करवा रहे थे?
ट्रैक था उनका, रोड का ट्रैक था, लेकिन आठ सौ सैंतीस मीटर का ट्रैक था।
आठ सौ सैंतीस मीटर का। यहाँ पे आपकी लास्ट टाइमिंग ग्राउंड पे टाइमिंग छब्बीस आठ, और वहाँ पे टाइमिंग क्या आई?
छब्बीस आठ तेईस बयालीस
तेईस बयालीस। यहाँ पे यहाँ पे आपकी रोड पे टाइमिंग क्या आई थी?
पच्चीस।
पच्चीस मिनट। ठीक है। उसके बाद हमारे पास प्रवीण है जिसका यूपीएसआई का फिजिकल था, तो सेकंड फेज़ के फिजिकल चल रहे हैं यूपीएसआई के। तो प्रवीण, आपका फिजिकल कहाँ पे था?
सर मेरा फिजिकल बरेली पीएसी ग्राउंड में था।
अच्छा, कितने बजे आपका फिजिकल स्टार्ट हुआ?
सुबह साढ़े चार तो रिपोर्टिंग टाइम था और स्टार्ट होने में छः बज गए थे फ़र्स्ट बैच में।
छः बज गए थे। कौन सा बैच था आपका?
फ़र्स्ट बैच था सर जी।
फर्स्ट बैच था। कितने बैच में, एक बैच में कितने बच्चे दौड़ा रहे वैसे?
सर एक बैच में अराउंड हंड्रेड बच्चे दौड़ा रहे थे जी।
हंड्रेड बच्चे। यहाँ पे लास्ट टाइमिंग क्या आई थी आपकी?
सर यहाँ पे लास्ट टाइमिंग थी सत्ताईस मिनट सात सेकंड।
सत्ताईस मिनट। वहाँ पे क्या टाइमिंग आई?
जी वहाँ पे पच्चीस मिनट चवालीस सेकंड।
चवालीस सेकंड। शाबाश। एक चीज़ और, कुछ बच्चे कह रहे थे वहाँ का ट्रैक गोल है या कैसे है, ये बताओ आप।
सर साइड से तो उसमें गोलाई थी लेकिन बीच में स्ट्रेट था।
हाँ, स्ट्रेट जैसे आप अपना ट्रैक है वैसे सेम।
जी जैसे अपना ट्रैक है सेम वैसा ही था।
ठीक है। उसके बाद ए, कोई बच्चा नंगे पैर रनिंग करना चाहे तो कर सकता है?
जी बिल्कुल कर सकता है जी।
कर सकता है, कोई समस्या वाली ऐसी कोई दिक्कत नहीं। ले जाने के लिए कुछ दे रहे थे?
नहीं सर। ले जाने के लिए ग्लूकॉन डी भी अलाउ नहीं था और जो कि कॉफ़ी के पाउच होते हैं वो भी अलाउ नहीं थे।
हाँ,
आप केले ले जा सकते हैं वाटर बॉटल ले जा सकते हैं बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं।
अच्छा। तो जैसा कि बरेली में आप आपने देखा, सिर्फ आप पानी लेके जा सकते हो और केले लेके जा सकते हो, मीन्स आप कोई भी अदर प्रोडक्ट जैसे कैफीन वगैरह ये चीज़ आप नहीं लेके जा सकते।
सुमित, एक चीज़ और बताओ, जो आपका वहाँ पे ट्रैक था वो कैसा था?
सर वो बाहर से स्टार्ट कर रहे थे तैंतीस सौ मीटर बाहर था अंदर फिनिशिंग थी सत्रह सौ मीटर अंदर जो कैंप था उसके अंदर थे।
मीन्स स्ट्रेट दौड़ा रहे थे, तभी टाइमिंग में फ़र्क पड़ा है।
स्ट्रेट दौड़ा रहे थे।
उसके बाद नंगे पैर दौड़ने के लायक है या रोड है, कैसा है?
नहीं नंगे अंधे अंदर है ना थोड़ा रोड ख़राब था अंदर नहीं रनिंग कर सकते बाहर का तो अच्छा था रोड लेकिन अंदर रनिंग नहीं कर सकते नंगे पैर।
अच्छा, जो हिसार का जो आपका जहाँ पे फिजिकल होना है बी एस एफ कैंप में, वहाँ पे रोड रनिंग है और आधा रोड ख़राब भी है, तो कृपा करके आप वहाँ पे शूज़ से ही रनिंग करें, नंगे पैर रनिंग नहीं करें। उसके बाद तरुण, आपका ट्रैक कैसा था?
हमारा ट्रैक आधा रोड का था, बीच में कुछ हिस्से सीमेंट वाली रोड थे।
अच्छा,
अब वैसे ज़्यादातर रोड वाली ट्रैक था।
मीन्स हार्ड सरफेस पे ही था।
हाँ।
तो जैसा कि दोस्तों आपने देखा, जितने भी बच्चे हैं सभी यही कह रहे हैं, जो आपके SSC GD के फिजिकल है वहाँ पे रोड ही मिलेगा आपको। किसी के स्ट्रेट दौड़ा देंगे, किसी का 800 मीटर का ट्रैक मिल जाएगा, किसी के लिए 300 मीटर का भी ट्रैक भी है। तो आप अपने कोशिश करो कि ट्रैक पे रनिंग करो और शूज़ पहन के रनिंग करो। उसके बाद आप कितने दिन तैयारी की है, आपको अकेडमी में कैसा लगा, ये चीज़ें और बताओ।
सर ढाई महीने तैयारी की थी मेरा ये पहला फिजिकल क्लियर हुआ वो भी आपकी वजह से academy ज्वाइन करने के बाद ही।
हाँ, अच्छा, और यहाँ पे कुछ ऐसा लगा हो कि सर कभी ध्यान नहीं देते या कैसा?
नहीं सर आपने बहुत अच्छे से ध्यान दिया अभी।
उसके बाद तरुण, आप
मैंने भी चार पाँच महीने तैयारी करी थी। अब मैं अपने आप से करता तो मेरे से नहीं होता।
तो आपने चार पाँच महीने तैयारी की थी। कुछ बच्चे ऐसे कहेंगे कि चार पाँच महीने में तो कोई भी फिजिकल कर दे। एक बार इनको ये बताओ, आपकी फर्स्ट टाइमिंग कितनी आती थी?
इकतालीस मिनट।
इकतालीस मिनट फर्स्ट टाइमिंग आती थी। अब कितनी आई थी लास्ट? अभी
यहाँ पे पच्चीस आई थी और ग्राउंड फिजिकल के टाइम पे तेईस बयालीस।
देख सकते हो ये बच्चा इकतालीस मिनट में पाँच किलोमीटर, पाँच किलोमीटर भी नहीं, इसने तब अड़तालीस सौ मीटर लगाई थी इकतालीस मिनट में। तो आसपास आप मान के चलो बयालीस मिनट इसकी टाइमिंग आती थी और आज के टाइम ये तेईस, साढ़े तेईस मिनट में लगा के आया है, तो बहुत बड़ी बात है। परवीन, आपने कितने दिन तैयारी की?
सर मैंने अराउंड वन मंथ तैयारी की थी। उससे पहले मेरी टाइमिंग का इश्यू था, लगभग थर्टी टू मिनट में मेरी टाइमिंग आ रही थी।
हाँ जी,
लेकिन जब आपसे आपकी अकेडमी मैंने ज्वाइन की तो उसके बाद मेरी टाइमिंग में काफ़ी इंप्रूवमेंट हुआ। तो बेस्ट मेरी यहाँ पे सत्ताईस सात आई थी, लेकिन वहाँ पच्चीस चवालीस में मेरी हो गई।
पच्चीस आई। तो आप देख सकते हो जिस बच्चे ने भी यहाँ पे तैयारी की है, पीछे भी आपने देखा लड़कियाँ फिजिकल देख के आई है, तो सभी की टाइमिंग में फ़र्क पड़ा है। तो दोस्तों जब भी आप वर्कआउट करते हो तो ये मत किया करो कि जैसे हमारी आज टाइमिंग बढ़ गई आज घट गई, तो ये चीज़ कभी ऐसा होता है बॉडी डाउन हो जाती है, कभी अप हो जाती है, तो थोड़ा बहुत टाइम घटता बढ़ता रहता है। और मैं ये कहता हूँ यहाँ पर तैयारी करने के बाद ग्राउंड पर, उसके बाद आप वहाँ पर फिजिकल देने जाओगे तो एक बीच में एक दिन का रेस्ट, एक डेढ़ दिन का रेस्ट लो, उसके बाद मैं गारंटी ले रहा हूँ टाइमिंग जो आपकी लास्ट आई थी उससे अच्छी टाइमिंग आएगी। और कुछ आप अकेडमी के बारे में कहना चाहते हो?
अगर जिसको लगता है कि वो अपने आप अकेले रनिंग नहीं कर सकता तो स्ट्रेंथ अकेडमी में आके रनिंग कर सकता है। यहाँ पे हंड्रेड परसेंट रिजल्ट सक्सेस का ही मिलेगा।
तो दोस्तों और और भी कोई आपके क्वेश्चन वगैरह हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, ताकि उसकी जो भी फिजिकल से जुड़ी कोई भी जानकारी है मैं अगली वीडियो में आपको दे सकूं। आज के लिए धन्यवाद।